Hello friends, मैं हूँ पारुल और स्वागत है आपका cravings beurownchef पर। आज हम बनाएंगे सबका फेवरेट gajar ka halwa जो बहुत ही डिलीशियस होता है। आज के मेरे इस वीडियो में आप देखेंगे मैंने तीन किलो gajar से हलवा बनाया है जो बहुत ही टेस्टी हलवा बनकर तैयार हुआ है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले मैंने तीन किलो gajar को अच्छे से धोया है, उसको छीला है और उसके बाद उसको कद्दूकस कर लिया है। तो अब चलते हैं किचन की तरफ। यहाँ पर मैंने एक भारी तली की कढ़ाई ले ली है और उसको गर्म होने के लिए रखा है। इसमें दो बड़े चम्मच घी मैं डाल रही हूँ। फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे और घी को मेल्ट होने देंगे। जैसे ही घी मेल्ट होगा हम कद्दूकस करी हुई gajar उसमें डाल देंगे। जितनी gajar एक बार में कढ़ाई में फिट हो सकती हैं उतनी gajar इसमें डाल दीजिए और उसके बाद ऊपर से हम डालेंगे एक लीटर दूध। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद इसका ढक्कन लगाकर आठ से दस मिनट तक इसको कुक होने देते हैं। मेरी जो कढ़ाई है वो साइज़ में थोड़ी सी छोटी है तो मैंने इस वाली ट्रिक को यूज़ किया है। एक बार दूध रिड्यूस होने के बाद बची हुई gajar और एक लीटर दूध बाद में डाल दिया है। और अगर आपके पास बड़ी कढ़ाई है तो आपको और भी इजी हो जाएगा। दस मिनट हो गए हैं और ये दूध अच्छे से बॉयल हो रहा है। gajar काफ़ी सॉफ्ट हो गए हैं और पहले से थोड़े कम भी हो गए हैं, तो जो थोड़े से gajar बच गए थे वो भी हम इसमें डाल देते हैं और प्लस ऊपर से हम इसमें थोड़ा दूध और डालेंगे। टोटल दूध मैंने दो लीटर यूज़ किया है यहाँ पर। तो यहाँ पर बची हुई gajar भी मैंने डाल दी है। अब ऊपर से हम इसमें दूध डाल देते हैं और इसको फिर से ढक्कन लगाकर आठ से दस मिनट तक पकने देते हैं। दस मिनट के बाद चलो इसको चेक करते हैं तो gajar एकदम सॉफ्ट हो गई हैं। अब हम इसको ढक्कन को हटा देंगे और ओपन ही इसको कुक करेंगे। तो जब तक ये दूध पूरा ड्राई होगा तब तक हमें इसको कुक करना है। इस स्टेज पर आपको इसको कंटिन्यूस चलाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मेक श्योर कि जो आपकी कढ़ाई है उसका बॉटम थोड़ा हैवी होना चाहिए। इस दूध को अच्छे से रिड्यूस होने में लगभग 40 मिनट्स लग जाते हैं। आपको इसे कंटिन्यूस चलाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सिर्फ छः से सात मिनट में एक बार आकर इसको चला सकते हैं। इन बिटवीन आप अपना कोई भी दूसरा काम कर सकते हैं। थर्टी मिनट्स हो गए हैं और ये दूध जो है काफ़ी रिड्यूस हो गया है। यहाँ से हम इसको कंटिन्यूस चलाते हुए पकाएंगे क्योंकि दूध जब रिड्यूस हो जाता है तब ये नीचे लगने का थोड़ा सा चांस होता है। तो इसको कुक होने में लगभग दस से बारह मिनट अभी और लगेंगे। कंटिन्यूस चलाते हुए हम इसको पका लेंगे और एकदम ड्राई होने तक इसको पकाएंगे। अभी भी यहाँ पर थोड़ा सा दूध इसमें बच गया है तो ये एकदम ड्राई हो जाना चाहिए। उस कंसिस्टेंसी तक हमें इसको लेकर आना है।
इस स्टेज पर आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि ये जो दूध है एकदम ड्राई हमें करना है, थोड़ा भी इसमें जो मॉइस्चर है वो नहीं रहना चाहिए। एकदम ड्राई, एकदम प्रेस करके आप इसको देखें तो थोड़ा भी दूध स्पैचुला के ऊपर नहीं आए, उस कंसिस्टेंसी तक हम इसको लेकर आएंगे, तभी ये हलवा एकदम बढ़िया टेस्टी हलवा बनकर तैयार होगा। इसको पकाते हुए मुझे 45 मिनट हो गए हैं और ये दूध एकदम ड्राई हो गया है। तो अब हम इसमें चीनी डाल देंगे। तो 400 ग्राम चीनी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ, जो हमारे टेस्ट के अकॉर्डिंग एकदम परफेक्ट है, लेकिन आप चाहें तो टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो हम चीनी को अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे चीनी ने पानी छोड़ दिया है। इस पानी को हमें कंटिन्यूस चलाते हुए ड्राई करना है। फ्लेम को मीडियम से हाई के बीच में ही मैंने रखा है और इसको कंटिन्यूस चलाते हुए हम एकदम ड्राई कर लेंगे। यहाँ पर इस स्टेज पर इसको तली में लगने का सबसे ज़्यादा चांस होता है, तो यहाँ पर आपको इसको कंटिन्यूस चलाना है और चलाते हुए इसको एकदम ड्राई होने तक कुक करना है। हलवे का जो मॉइस्चर था वो एकदम सूख गया है और ये एकदम ड्राई हो गया है। तो अभी एकदम तैयार है। हम इसको रूम टेम्परेचर तक ठंडा होने देते हैं, उसके बाद हम इसमें खोआ ऐड करेंगे। तो मैंने 250 ग्राम खोए को कद्दूकस कर लिया है और ऊपर से डाल दिया है। अब स्पैचुला की मदद से हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास खोआ अवेलेबल नहीं है तो आप 250 ग्राम milk powder इसमें डाल सकते हैं। खोआ डालने के बाद हमें गैस ऑन करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है, इसके ऊपर dry fruits डालने हैं और हमारा हलवा एकदम तैयार है। लेकिन अगर आप milk powder यूज़ कर रहे हैं तो आपको गैस को ऑन रखना है और उसको दो मिनट तक कुक करना है, उसके बाद ही आपका हलवा बनकर तैयार होगा। खोए को मैंने अच्छे से हलवे में मिक्स कर दिया है और यहाँ पर दो चम्मच घी मैंने डाला एक छोटे से फ्राई पैन में। उसमें थोड़े से काजू बादाम और जो भी dry fruits आप डालना चाहते हैं वो डालकर इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और इसके बाद हम इसको हलवे के ऊपर से डाल देंगे ताकि जो हलवे का टेस्ट है वो और भी ज़्यादा मज़ेदार हो जाएगा। तो यहाँ पर रोस्टेड dry fruits मैं ऊपर से डाल रही हूँ और आप देखिए एकदम हलवाई जैसा gajar ka halwa बनकर तैयार हो गया है। I hope आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो please press the like button and subscribe to my channel.